Hello friends, welcome back to our channel और आज की सीडियो में हम यहाँ पे करने वाले mental retardation के बारे में तो mental retardation उन छात्र को कह सकते हैं कि जिनका IQ एवरे से भी कम रहता है तो यहाँ पे देखे लिखाओ यह वे बच्चे हैं जिनका बुद्धी इस तर और सर से भी कम है पहले इस प्रकार के बच्चे को पिछड़ा बच्चा कहा जाता था लेकिन किसी मनोविज्ञानी के अनुसार वर्तमान समय में मन बुद्धी वालक ऐसे बच्चे होते हैं जिनमें बुद्धी की कमी होती है और जो समाज के साथ मिल जू नहीं पाते हैं उसके बाद लिखा इस प्रकार के बच्चों के लिए विशेश पार्टिकरम तथा विशेश प्रसिक्षन प्राप्त अधिहापकों की आविशक्ता होती है इन बच्चों को मंद अधिगामी के नाम से भी पुकारा जाता है और उसके बाद मनोविञ्ञानिक प्यज के अनुसार मानसिख मंदता निम्न मानसिख विकास की वह अवस्ता है जो बालक के जन्व के समैश से विद्द्वान होती है या बाले वस्ता के प्रारंबी काल में ही उत्वन हो जाती है उसके बाद है WHO के अनुसार मानसिक मंदता मानसिक शमता का अवपूर्ण या अवपरियाप्त विकास है उसके बाद है मानसिक मंदता के परकार तो मुर्ख मानसिक मंदता माध्य मानसिक मंदता और गंबीर मानसिक मंदता तो मुर्क मादसिग मंधता होता है इसका बुद्धी इस्तर पचास से पचछतर की बीच होता है और ये छे कक्षा तक सिक्षा प्राब्ट कर सकते हैं मादसिग रूप से मादसिग मंधता बच्चों में लगभग 85% हलके मंध है उसके बाद है मध्यम मानसिक मंदता इनका बुद्धी इस्तर 35 से बचपन होता है ये लगभग निगरानी में काम कर सकते हैं और खुद की देखवाल करने वाले काम को कर सकते हैं ये आम तोर पर बचपन में बाचित का कोशल हासिल कर लेते हैं मानसिक रूप से मंद बच्चों में लगभग 10% मध्यम बुद्धी वाले होते हैं उसके बाद है गंबीर मानसिक मंदता इनका बुद्धी इस्तर 20 से 40 है मंद बुद्धी व्यक्तियों में से करीब 3 से 4% गंबीर रूप से मंद बुद्धी होते हैं तो बुद्धी लब्दी यानि की IQ का यहां पर फॉर्मुला होता है MA by CA into 100 MA हुआ मानसिक आयो और CA हुआ वास्टविक आयो तो इसको इंटू 100 कर देना है मानसिक मंदता के कारण तो वंचानुगत पर यहां वड़नी इसी थी हैं दाउन सिंड्रोम हाइड्रोसृइसल फैलसृइस कलाइन फैल्टर सिंड्रोम माइक्रोफैलस और मैक्रोसेफैलस और उसके बाद है क्रेटीनीज्व, एमियूरेट्डिक हाइडोसी, फिनाल केटोनुयूरिया, पीके यू यह सब इसका कारण हो सकते हैं मांसिक मंद तक है उसके बाद मांसिक रूप से मंद गुद्धी बच्चों की विशेस्ता हैं तो ये अधिगम धीमे करते हैं इनका IQ 50-70 तक होता है ये स्वय केंद्रित हैं ये समाज के साथ असानी से समायोजित नहीं कर पाते हैं इन में आत्मविश्वास की कमी होती है ये भावात्म गुरूप से अस्थिर हैं इनके पास सोचने कल्पना करने विसलेशन करने की शमतर नहीं होती हैं ये सब कुछ देर से सीखते हैं जैसे बैठना चलना पढ़ना आदी उसके बाद मनमुदी बच्चों की सिक्षा इनके लिए अलग से पाठे करम चलाया जाना चाहिए सै पाठे चरिया गती वीदियो को पाठे करम में शामिल किया जाना चाहिए शिरवी द्रिशे सामगरी का उप्योग सिक्षन में किया जाना चाहिए माता पिता के सहियों की आवशक्ता होनी चाहिए इनके लिए अलग से अवासी विद्याले होनी चाहिए प्रसिक्षित सिक्षिको को सिक्षक और प्रसिक्षन के लिए नियुक्त किया जाना चाहिए इन्हें वैवसाइक सिक्षा दी जानी चाहिए ताकि ये आत निर्वर बन सके परिशा के डर से मुक्त रखा जाना चाहिए और उसके बाद यहाँ पर निर्शकर्ष निकल के आता है कि मानसी मंता में बच्चे समाने बच्चों से अलग वैवार करते हैं किसी भी इस्तिती में यह बच्चे सक्षम नहीं होते हैं ज्यादा मानसी मंता वाले बच्चे दूसरों पर निर्वर रहते हैं बच्चों को विशेज प्रसिक्षिन के आपशकता पड़ती हैं तो यह था हमारा आज का टॉपिक मानसी मंता मेंटल इटारेशन इसके बाद मैं आपको दूसरे आनने टॉपिक भी करांगो जो इंपोर्टेंट है तो वीडियो को लाइक और चैनल को सब्सक्राइब करना थैंक्स वॉचिंग दिस वीडियो